नई दिल्ली के प्रगति मैदान में छत्तीसगढ़ बिज़नेस समिट का आयोजन किया गया है, जहाँ देश के विभिन्न हिस्सों से आए उद्यमी, निर्यातक और व्यवसायियों ने भाग लिया। इस मौके पर छत्तीसगढ़ शासन की ओर से इथेनॉल और ड्रोन उत्पादन इकाई स्थापना के लिए दो एमओयू पर हस्ताक्षर किए गए। बिज़नेस समिट में छत्तीसगढ़ के श्रम मंत्री शिव डहरिया ने छत्तीसगढ़ में औद्योगिक संभावनाओं की जानकारी देने के साथ ही उद्यमियों को छत्तीसगढ़ में निवेश के लिए प्रोत्साहित किया। उन्होंने कहा कि छत्तीसगढ़ प्रगतिशील और संभावनाओं से भरा हुआ राज्य है। प्रदेश सरकार की नई औद्योगिक नीति के तहत उद्यमियों के लिए कई प्रकार की रियायतें और सुविधाएँ दी जा रही हैं। उन्होंने उद्यमियों और निवेशकों से आग्रह किया कि छत्तीसगढ़ आकर सुविधाओं का लाभ लें और प्रदेश की उन्नति और विकास में सहयोगी बने। उद्योग विभाग के विशेष सचिव हिमशिखर गुप्ता ने बताया कि छत्तीसगढ़ सरकार की नई औद्योगिक नीति 2019 से 2024 में उद्योगों की स्थापना से जुड़े नियमों को सरल बनाया गया है, जिसमें उद्योगों को विभिन्न स्वीकृतियाँ देने के लिए एकल खिड़की प्रणाली लागू की गई है। कठिन प्रक्रिया को आसान बनाया गया है। समिट के अंत में दो एमओयू हुए। इथेनॉल उत्पादन इकाई स्थापित करने के लिए एनकेजे बायोफ्यूल्स दुर्ग के बीच एमओयू पर हस्ताक्षर किए गए। यह कंपनी 140 करोड़ रुपए का निवेश करेगी। कंपनी की ओर से राजेश गौतम ने हस्ताक्षर किए। वहीं दूसरा एमओयू ड्रोन और यूएवी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के लिए डेबेस्ट रिसर्च प्राइवेट लिमिटेड के साथ किया गया। कंपनी की ओर से मनीष वाजपेयी ने एमओयू पर हस्ताक्षर किए। यह कंपनी 50 करोड़ रुपए से ज्यादा का निवेश करेगी।